ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, utpanna ekadashi का महा उपाय बताने वाला हूँ और भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। utpanna ekadashi के दिन पीपल वृक्ष के नीचे चौमुखी दीपक जलाकर के परिक्रमा करने से पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है, पितृदोष दूर होता है। साथ ही सभी देवता प्रसन्न होकर के हमारी इच्छा पूरी करते हैं। जो व्यक्ति एकादशी, पूर्णमासी और अमावस्या के दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के उसमें दो लौंग डालते हैं और परिक्रमा करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। परिक्रमा देते समय जो भी आप इच्छा बोलोगे वह इच्छा आपकी पूरी होगी। दूसरा, तुलसी माता की पूजा। एकादशी के दिन तुलसी माता को स्पर्श नहीं करना चाहिए, लेकिन तुलसी माता को अवश्य नमस्कार करना चाहिए। तुलसी माता के सामने दीपक जलाएं, तुलसी माता की परिक्रमा करें और एक धागा लेकर के तुलसी माता को समर्पित करें। ऐसा करने से तुलसी माता प्रसन्न होकर के आशीर्वाद देती हैं, हर मनोकामना पूरी हो जाती है। तुलसी पत्र सालग्राम भगवान को, भगवान कृष्ण को, भगवान विष्णु जी को स-, जरूर समर्पित करें। भगवान के सामने केले का फल चढ़ाएं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें और वह केले का प्रसाद जरूर खाएं। अपनी इच्छा बोल करके अगर केले का प्रसाद खाते हैं तो भगवान की कृपा से जो भी आपके मन में कामना है, जिस संतान की कामना है, वह कामना अवश्य पूरी होती है। हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होता है। धन कामना के लिए तुलसी माता के गमले में एक रुपये का सिक्का और पीली कौड़ी डालनी चाहिए। दूसरे दिन उठा के उसे तिजोरी में रखें, इससे भरपूर धन की प्राप्ति होती है। एकादशी के दिन कई राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। एकादशी के दिन गौ माता की पूजा का भी बड़ा महत्व होता है। जो व्यक्ति एकादशी के दिन गौ माता का पूजन करते हैं, उनके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाती हैं। सभी को यह उपाय जरूर करने चाहिए। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। एकादशी के दिन अगर अपनी इच्छा बोल करके भगवान शिव की पूजा की जाए, समी पत्र और धतूरे का फल अगर शिवलिंग पर चढ़ा दिया जाए तो पुत्र की मनोकामना पूरी हो जाती है, धन की मनोकामना पूरी हो जाती है। बड़ी एकादशी है, आप इस एकादशी से व्रत भी प्रारंभ कर सकते हैं और आप ये उपाय भी करें। इस उपाय के करने से अवश्य ही आपको लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। धन बढ़ेगा, सुख और समृद्धि बढ़ेगी। जीवन में जो भी परेशानी आ रही हैं, सारी परेशानियां दूर होंगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।